सभी बच्चे, बड़े और साथियों को मेरा हेलो और नमस्कार। मैं डॉक्टर हिमांशु अरोड़ा यहाँ Kailash Hospital Dehradun में नेत्र चिकित्सक के पद पर आँखों की जांच और इलाज करने के लिए कार्यरत हूँ। आज यहाँ मैं आपके समक्ष World Sight Day या Vishv Drishti Divas के बारे में अपने कुछ विचार आपके साथ साझा करने आया हूँ। यह दिवस International Agency for Prevention of Blindness IAPB के अंडर साल 2000 से हर साल October महीने के दूसरे गुरुवार को एक ग्लोबल लेवल पर मनाया जाता है। इसका मुख्य उद्देश्य आँखों की विभिन्न बीमारियों के बारे में सार्वजनिक सतर्कता और जागरूकता लाना है। इस वर्ष का हमारा मेन थीम है Love your eyes, माने कि अपनी आँखों को प्यार करिए। आँखें शरीर के हर अंग की तरह ऊपर वाले का हमें दिया एक नायाब और अद्भुत उपहार है, तो जाहिर सी बात है कि इनका ख्याल रखना हमारा फ़र्ज़ है। दोस्तों, sight is our right and preserving vision is our responsibility. अगर दृष्टि मेरा अधिकार है तो आँखों का ख्याल रखना भी मेरी ही जिम्मेदारी है। और इस वर्ष के थीम का चयन भी इसलिए किया गया है कि अगर हम अपनी आँखों से प्यार करेंगे तभी उनको हमेशा स्वस्थ रखने की जिम्मेदारी निभाएंगे। आपको जानकर दुख होगा कि विश्व में करीब 30 करोड़ लोग कम दृष्टि से प्रभावित हैं, जिनमें करीब 4 करोड़ लोग दृष्टिहीन हैं। पर साथ ही जानकर थोड़ा आराम भी मिलेगा कि इनमें 80% लोगों की नज़र को बचाया या बेहतर किया जा सकता है। मैं उम्र के नज़रिए से आपको यह समझाने की कोशिश करता हूँ। अगर हम बच्चों से शुरुआत करें तो चश्मे की ज़रूरत या रिफ्रैक्टिव एरर, भेंगापन यानी कि स्क्विंट और कमज़ोर आँख या एम्ब्लायोपिया इस उम्र के मुख्य वो पहलू हैं जिन्हें समझना ज़रूरी है। 3-4 साल की उम्र से ही हमें अपने बच्चों की जांच करवा लेनी चाहिए। कई बार बच्चे बता नहीं पाते कि उनकी नज़र धुंधली है, क्योंकि उन्हें लगता है दुनिया वैसी ही है जैसी उन्हें दिखाई दे रही है। अगर 8 साल की उम्र तक किसी बच्चे को चश्मे की ज़रूरत हो और ना दिया जाए तो आंखें परमानेंटली कमज़ोर पड़ सकती हैं। समय से हुई जांच जीवन भर की कमज़ोर नज़र से उन्हें बचा सकती है। टीवी नज़दीक जाकर देखना, किताब ज़्यादा नज़दीक रखकर पढ़ाई करना, आंखें मीच करके देखना, बार-बार आंखें मलते रहना, आंखें लाल होना या उनसे पानी निकलना, सरदर्द की शिकायत होना, पढ़ाई में मन ना लगना, ऐसे कुछ लक्षण हैं जिनमें हमें समय रहते अपने बच्चों की आंखों की जांच करा लेनी चाहिए।
10 से 40 वर्ष उम्र वालों में आजकल कंप्यूटर और मोबाइल का इस्तेमाल बढ़ जाने की वजह से कंप्यूटर विजन सिंड्रोम काफ़ी आंखों को प्रभावित कर रहा है। इसमें भी सही से जांच करके आंखों को स्वस्थ रखने में मदद की जा सकती है। 40 उम्र से ज़्यादा के लोगों को मेनली ग्लोकोमा या काला मोतिया, शुगर पेशेंट्स में पर्दे पर असर होना यानी diabetic retinopathy, age related macular degeneration जैसी बीमारी जल्द पकड़ने के लिए रेगुलर चेकअप कराना चाहिए। ग्लोकोमा या काला मोतिया हमारे देखने के दायरे को यानी फील्ड ऑफ व्यू को धीरे धीरे ख़त्म कर सकता है। इससे विश्व में लगभग 6 करोड़ लोग प्रभावित हैं। डायबिटिक रेटिनोपैथी और ARMD में पर्दे में सूजन आने से नज़र धुंधली या पूरी तरह कमज़ोर हो सकती है। एक आंकड़े के मुताबिक हर तीसरे शुगर पेशेंट के पर्दे में बुरा असर पाया जा सकता है। 45 से 50 उम्र से ऊपर वालों में मेनली कैटरैक्ट या सफ़ेद मोतिया के लिए नियमित रूप से जांच होनी चाहिए। सफ़ेद मोतिया एक प्रकार से बीमारी नहीं बल्कि उम्र का असर है। इसे सही समय से ज़रूरत से ज़्यादा पक जाने से पहले ही ऑपरेशन करा देना सुरक्षित और ज़्यादा लाभकारी होता है। कुछ ऐसी बातों पर भी आपका ध्यान लाना चाहता हूँ जिनसे हम अपनी आँखों और नज़र की देखभाल कर सकते हैं। फलों और हरे साग सब्जी का सेवन करना, स्मोकिंग या किसी प्रकार का तंबाकू का सेवन ना करना, धूप में धूप के चश्मे पहनना, अपने काम के मुताबिक चोट से बचने के लिए चश्मा लगाना, कंप्यूटर और मोबाइल का ज़रूरत अनुसार ही उपयोग करना, आँखों और अपने शरीर की सफाई रखना, डॉक्टर की सलाह बिना अपने आप दवाई का इस्तेमाल ना करना, रेगुलर रूप से आँखों की जांच करवाना और दी हुई सलाह को सही से फॉलो करना। इन बातों को अपनाने से आप अपनी और अपने नज़दीकी लोगों की आंखों को स्वस्थ रखने में अपना योगदान दे सकते हैं। दोस्तों, एवरीवन काउंट्स मतलब कि हर किसी का योगदान ज़रूरी है और मायने रखता है। उम्मीद है इस वीडियो के माध्यम से नेत्र जांच के बारे में आपका नज़रिया खुलेगा और आप हमें आपकी नज़र बेहतर करने का मौका अवश्य देंगे। इसी के साथ अगली मुलाकात तक के लिए आपसे आज्ञा लेता हूँ। जय हिंद, जय भारत।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.